देज मंडी यूटूप चैनल में आपका सवागत है किसानों के लिए और आम जनता के लिए चैनल पर अमेशा अनाज के ताजे बाव बताइ जाते हैं प्याज में जबट एक बावर 6 के लावा लाँ लाइए हैं तो आज देच में सब शे पहले असाम की बात करें तो आसाम में अज अधिक्तम आवरे चंडी कट की बात करें चंडी कट में आज वारा रुपे और मद्यम जो रहे है जो अच्छा नो पर पचिन गारी नासा नहीं जो भावरे टॉप माल की दीमत शोड़ा रुपे तक भी बिकाए गुजरात की आज शाड़े पांच रुपे से लेकर आट रुपे तक वही मद्य मीडियम जो रहे है साथ रुपे तक और पांच रुपे तक और टॉप माल की आट गारी नास्टा चाल गारी आपने पास जो एवन क्वालिटी की जो प्याज है अजाकर मंदी शाड़े और अधिक्तम भाव जो रहे हैं 12 रुपे और मीडियम बाव जो रहे हैं शोड़ा र रुपए और 12 रुपए तक भी प्याज विकाए किसानों को बहुत अच्छा फाइदा हो रहा है क्योंकि चार से पांस दिन के अंदर प्याज की कीमत काफी बटने वाली है वह भी दस दिनों के बाद में आपको कीमत करीबं 30-35 रुपए प्याज की कीमत जा सकती है वह बात कर पे और उसके बाद में मध्यम जो बावरे वह साथ रुपए तक भी रहा है पंजाब में आज आट रुपए वह उपर के जो बाव है वो रह साड़ा सतरा रुपए तक और मीडियम साड़ा 15 रुपए और बारा रुपए तक भी प्याज पिकाए प्याज की कीमत बहुत और अधिकतम दुभाव रहे हैं वह कुण सी है बाउजी तक बिका है वह आज जैसल मेर मंडी में 12 रुपे तक बिका है जालोर में 15 रुपे तक जोद्पुर मंडी में आज भ्याज में काफी गिराउट देखने को मिली आज पाट रुपे से लेकर 8 रुपे तक बिका है वह आज बात करते हैं उत्तर परदेश में आज साड़ा साथ रुपे वह मीडियम भाव जो रहे हैं 8 रुपे से लेकर 9 रुपे के बीच में वह 14 रुपे से लेकर 18 रुपे के बीच में रहे अगर आप इसी तरह ताजा भाव जाना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर क करें